नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल के साथ जूडने के लिए शुक्रिया जैसे कि आप देख सकते हो मैं आज थोड़ा सा टाइट टी शर्ट पहन मैंन के बैठा हूँ क्यूंकि आज मैं बात करने वाला हूँ दो बॉडी बिल्डर्स को लेके एक बॉडी बिल्डर है बनोच पाटिल जो एक्स मिस्टर इंडिया रह चुके है और दूसरे बॉडी बिल्डर है साहिल खान जो एक सोशल मीडिया इंफ्लेंसर है एक एकस बॉलीवड एक्टर भी है इनकी एक मुवी आये थी स्टाइल बोलके जो आपने देखी होगी और उसके बाद वो सोशल मीडिया में काफी जाद एक्टिव है काफी दिनों जे मैं नोटिस कर रहा था कि साहिल खान उनके इंस्टाग्राम प्रोफाइल में कुछ वीडियोज दे रहे हैं जो मनोच पाटिल को रोस्ट कर रहे थे जो मनोच पाटिल का मजा कुड़ा रहे थे ये बोल रहे थे कि मनोच पाटिल बहुत ज़ादा स्टेरोइड लेते हैं वो फेक मेडिसिन्स देते हैं लोगों को स्कैंडल करते हैं यह सारी चीजे बोल रहे थे और इन सारी वीडियोज में मनोच पाटिल को डिज्रेस्पेक्ट किया गया था, मनोच पाटिल को साइबर बुलिंग किया था कल हमें खबर आती है कि मनोज पाटिल स्विशाइट करने का attempt करते है वो उनकी जान तो जाती नहीं लेकिन काफी critical वो हो जाते है और उनको लेके जाते कूपर हॉस्पिटल जहाँ पे उनकी treatment की जाती है और अभी मनोज पाटिल खत्रे से थोड़ा बाहर है बहुत सारे pills, बहुत सारे tablets खाके वो suicide करना चाते थे और एन वक्त पे उनके hospital लेके गए जिसके कारण उनकी जान बज़ गई इन्होंने एक suicide note भी लिखा था मनोज पाटिल ने जिसमें इन्होंने साफ साफ ये लिखा है कि साहिल खान उनके मौत के जिम्मेदार है और ये अभी मुमई पुलिस के हाथों लग चुकी है अभी कुछी घंटों पहले साहिल खान आये थे और उन्होंने एक press conference की थी जहाँ पे कुछ लर्कों को लेके वो बैठे हुए थे और उन्होंने ये बोला है उन्होंने ये दावा किया है कि मनोज पातिल कुछ illegal drugs वो बेचते थे जो expired drugs है वो बेचते थे और witness के तौर पे साहिल खान ने कुछ लर्कों को उनके साथ लाये थे और वो लर्के आके ये बोल रहे थे कि मनोज पातिल ने उनको cheat किया है मनोज पातिल ने जो fake supplements है जो fake medicines है वो इन्हें बेचा है और जब पैसे की बात की गई तब मनोज पातिल ने उनको पैसे देने से मना कर दिया साहिल खान ने ये भी बोला कि ऐसे बहुत सारे लोग है जिनको मनोज पातिल ने fake दवाईया बेची है जिसके expiridate already वो दवाई के expiridate cross कर चुके थे और मनोज पातिल supplements लेते थे illegal drugs यूज करते थे तो ये सारे जो आरोब है ये साहिल खान ने मनोज पातिल पे लगाए है लेकिन अगर हम मुद्दे की बात करें तो मनोज पातिल ये जो drugs है वो बेचते थे ऐसा साहिल खान दावा कर रहे है और साहिल खान कुछ witness भी लेके आया है जो ये दावा कर रहे है अगर ऐसा हुआ कि मनोज पातिल का इन सारी चीजों से कोई भी नाता नहीं है लेकिन उसके बावजूद साहिल खान उनको cyber bullying करते थे साहिल खान उनके घर जाते थे और उने परेशान करते थे तो साहिल खान के खिलाफ कारवाही होनी चाहिए लेकिन मुझे ऐसा नहीं लग रहे थे और उनको बुली कर रहे थे अगर आप साहिल खान की माने तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको मनोज पाटिल जिनके साथ उन्होंने फ्रॉड किया है मतलब जो दवाईया है इन्हें बेची गई है और उसका पैसा भी रिटर्न नहीं दिया गया है तो ऐसे बहुत सा संगीन एक घटना हुई है अभी और अभी तो जाच चल रही है लेकिन अगर आप honestly मुझे पूछो तो मुझे लगता है कि मनोज पाटिल कुछ ना कुछ गलत काम कर रहे थे जिसके कारण बहुत सारे लोग मनोज पाटिल से खफा थे जिसके कारण मनोज पाटिल को लेके इ ये प्रूफ करने का कि वो इनोसेंट है जिसके कारण अभी उन्होंने अपनी जान देने की कोशिश की मुझे यहाँ पे लगता है कि मनोज पाटिल की गलती थी और मनोज पाटिल कुछ ना कुछ गलत कर रहे थे ये मेरा ओपिनियन है आप लोगों को क्या लगता है मेरे व जिम्मेदार है कौन यहाँ पे गलत है इसके बारे में हमें बहुत जल्द पता चल जाएगा रेगूलर अपडेट्स के लिए मेरे चैनल के साथ जूरे रहिए और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस टेक क्यार दोस्तो जय हिंद।